अगर आपको invalid capture बता रहा है अगर आपको MA धार या फिर UDID अंदर ठीक यह वाली problem अगर आपको आ रही है तो किस तरीके से आप इस problem को fix करोगे वो आज किस वीडियो में बतेंगे तो वीडियो का आप पर पूरा जरूर देखे चाहे आप profile create कर रहे हो या फिर UID के अंदर को या समय बैक चला जाता हूँ ठीक है आप यहाँ पर आप कोई भी काम कर रहे हो पिसिकलिए अगर आपको यही दिक्कत आ रही है यही problem अगर आपको face करने पर रही है तो इस situation में क्या करोगे आप सबसे पहला तो यहाँ पर जो चीज होता है वो होता है आपका मतलब यहाँ आप जैसे हम कि यहाँ पर capture है ठीक है यह जो उपर लिखा है वही हमें नीचे लिखना पड़ता है आप यहाँ पर capture सिर्फ numbers में हैं कभी-कभी आपको यहाँ पर लेटर भी रेकने को मिलते है small और capital हमें यह कभी-कभी उलज़ा सकते हैं तो उसी situation में हमें यह problem आती है तो स सबसे में क्या चीज करने है आपको यहाँ पर कोई space वगेरा नहीं देना जो उपर लिखाए वस वह आपको नीचे type करते जाना है और यहाँ पर space वगेरा नहीं देना होता है और small और capital letter scope को यहाँ पर समझना पड़ेगा बाकि यहाँ अभी सभी जो है नंबर से इस वज़ करेंगा और आपको थोड़ा सा दूसरा अलग वाला capture देखने को मिलेगा आप उसे यहाँ पर फील करके request OTP कर सकते हैं अगर आपको वीडियो आपर समझ में आती ही तो वीडियो को लाइक हो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लिए